Hello friends, welcome to GatesMasher, the topic is Union Operator in Relational Algebra तो Union Operator जो है normal same काम कर रहा है जैसे कि set theory में हमने अल्रेडी बहुत बार पढ़ा हुए जैसे कि अगर मेरे पास एक set है S1 और उसमें elements है 1, 2, 3 एक set है S2 और उसमें element है 3, 4, 5 तो Union जो है हमने अल्रेडी बहुत बार देखा हुए कि normal काम कैसे करता है दोनों set के अंदर S1 Union S2 कांसफर के आएगा दोनों set के अंदर जो values अलग-लग है वो तो definitely आएंगी बट जो values common है उनको कितनी बार लिखना है एक बार मतलब 1, 2, 3, 4, 5 तो यानि जो normal जैसे हमने set theory में देखा हुए Union operator यहाँ पे भी Union operator का functionality जो है वो बिल्कुल सेम ही है हम इसको एक अच्छे example से देखते हैं जैसे कि मेरे पास यहाँ पे दो tables ही है एक student table है, एक employee table है सबसे पहले जो है Union operator को जब भी मतलब set theory में हम जब भी बात करते हैं और जब हम बात करें database के अंदर तो हमेशा याद रखना कि यहाँ पे दो rules है The first rule is number of columns Number of columns must be same in number Means, जब भी आप दो table को Union करने लगे हो तो दोनों table में सबसे पहले number of columns चेक करने है Number of columns मतलब जिसको हम attribute भी बोलते है यहाँ पे मेरे पास student table में कितने column है? दो और employee table में कितने column है? दो तो यानि दोनों table के अंदर same number of columns होने चाहिए Second point is the domain domain of every column must be same domain of every column मतलब कि जो value है इसके अंदर मतलब जैसे roll number के अंदर क्या है? 1, 2, 3 तो जब भी इसको Union करना है मुझे मुझे उसी value के साथ करना है Union इसको जिस attribute में value numeric ही होनी चाहिए मतलब आप 1, 2, 3 और A, B, C इसको आप Union नहीं कर सकते तो यानि यह जो दो चीज़े हैं यह हमेशा यह दोनों rules को आपको याद रखना है by default अगर हम normal बात करें अगर हम gate के exam की या UGC net या फिर किसी भी हम normal university या college level के exam की बात करें वहाँ पे theory में चाहिए यह चीज़ें पूछ सकते हैं लेकिन अगर कोई question आता है objective type उसमें वो by default मानती है कि यह चीज हमेशा दी हुई होगी already given होगी तो यहाँ पे अगर हम बात करें सबसे पहले इन दोनों tables को union करते हैं तो मेरे पास दोनों चीज़े value same है यहाँ पे role number numeric है यहाँ पे employee number numeric है यहाँ पे name हमारे पास क्या है character है और यहाँ पे name मेरे पास character है तो अब सबसे पहले अगर मैं बात करूँ employee and student employee and student को अगर हम union करते हैं दोनों tables को union करते हैं तो मेरे पास अंसर क्या आना चाहिए यहाँ पर 1A, मतलब जो first row है 1A, यहाँ पर कहीं पर 1A है? Yes, there is already 1A, तो 1A को हम कितनी बार लिखेंगे? सिरफ एक बार, और उसके इलावा जितनी भी non-unique values हैं, उनको as it is copy कर देंगे. So, total number of rows कितनी आ जाएंगे? यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5 है, लेकिन यहाँ पर कितनी आएंगे? 4, because 1A जो है, वो दो बार repeat हुआ है. अब यहाँ पर confusion क्या आती है? कि column का name क्या आएगा? column का name क्या आएगा? column का name हमेशा जो भी पहले, left side पे जो table लिखा हुआ है, left side पे जो relation है, उसी relation के जो है attribute name यहाँ पे आप लिख दो. यह तो है normal union, लेकिन जब भी हम union करते हैं, हम generally दो attributes को pick कर लेते हैं, मतलब एक table से एक attribute को, exact जो इसको हम represent कर सकते हैं, वो ऐसे, जैसे कि मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, student के अंदर हम पहले ही pi, pi मतलब projection, जो हमने already check किया हुआ है, कि pi का मतलब क्या है? हमने उस table में से सिरफ एक particular column को निकाल रहे हैं, जैसे मैं इसमें से name को निकाल लेता हूँ, pi of name निकाल लिया, और उसका union मैं कर रहा हूँ, pi of name, मतलब employ table में से भी मैंने क्या निकाल लिया? name student table में से भी मैंने pie of name कर लिया employee table में से भी मैंने pie of name कर लिया मतलब अब यानी कि इन दो tables को direct union नहीं कर रहे हैं इस में से मैंने इस column को ले लिया और इदर से मैंने इस column को ले लिया अब इन दोनो columns को हम directly क्या कर रहे है union क्या हम इन दोनो columns को union कर सकते हैं yes because दोनों में character data है मतलब दोनों का जो domain है वो क्या है same तो इसकी output क्या आएगी the output will be column का name क्या मन जाएगा name क्यूंकि already हमें पता है name और data क्या आएगा इसके अंदर A, B, C and E because A दो बार repeat है तो उसको एक बार लिखना है so the answer will be A, B, C, E मतलब अगर आपको question आता है इस तरीके से find out the name of the student who is a student also and who is as a employee also और both मतलब जो student भी है, employee भी है या both की तरह का मतलब student और employee भी है तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ A, A देख लिए आप student भी है, employee भी है B, student है C, student है E, सिरफ employee है, तो यही तो purpose है union का, कि या तो is table में से value, is table में से और both में से भी, that is what the purpose of the union, तो यहाँ पर union is not a very complex operator और बहुत ज़्यादा use भी नहीं होता है although SQL में भी आएगा SQL में भी हम देखेंगे कि union को कैसे हम लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको जो major point याद रखना है वो सबसे पहले तो यह दो point कि number of column same होने चाहिए दो tables के अंदर जब भी उसको union करना है और data भी है, वो same होना चाहिए that is what main point अगर मैं यहाँ पर एक trick बताऊं अगर मैं इस data को इस तरीके से लिख दू मतलब name पहले लिख दू employee number बाद में, तब आप union कर सकते हो नहीं, क्योंकि इसने by default order उठाया student में पहले numeric है, फिर character employee में पहले numeric है, फिर character तब ही मेरा answer ही आया अगर मैं इसको values को change कर दू, मतलब पहले column name रख दू दूसरा column employee, तब इन दोनों को union करूँगा, तो answer जो है वो null आएगा, because यह हमेशा order wise, जब यह roll number को करने लगेगा, इस attribute के साथ, तो attribute कौन सा होगा, name तो वो गलत आएगा, तो इसलिए यह values जो है, वो null आजाएगी, लेकिन यहाँ पर क्यों आ रही है, because हमने order जो है, वो proper ठीक किया हुआ है, लेकिन आप इस तरीके से भी इसको कर सकते हो, मतलब tables में से पहले आप columns को निकाल लो, और फिर उन दोनों को आप union कर लो, that is the perfect thing, thank you